नमस्कार दोस्तों। दोस्तों plinthbeam हमारे बिल्डिंग स्ट्रक्चर में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे plinthbeam के साइज के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक मंजिल मकान से लेकर चार मंजिल मकान तक के लिए plinthbeam का साइज और जो उसमें सरिया देना है, रेनफोर्समेंट देना है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। पर उससे पहले हम बात करेंगे कि plinthbeam होता क्या है और क्यों दिया जाता है। देखिए दोस्तों, घर की फाउंडेशन या फुटिंग के बाद दिया जाने वाला, बिल्डिंग में दिया जाने वाला पहला बीम ही हमारा plinthbeam कहलाता है। ठीक है दोस्तों, plinthbeam बिल्डिंग के हमारे स्ट्रक्चर के लोड को सभी कॉलम पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है और ये हमारे सभी कॉलम को आपस में बांध के रखता है, जिससे हमारे कॉलम की मजबूती भी बढ़ जाती है और हमारी बिल्डिंग में होने वाली सेटलमेंट के कारण क्रैक्स को भी ये रोकने का काम करता है। दोस्तों, plinthbeam का साइज और उसमें दिया जाने वाला सरिया स्ट्रक्चर के लोड पर डिपेंड करता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक मंजिल से लेकर चार मंजिल तक के लिए plinthbeam के साइज की और उसमें दिए जाने वाले रेनफोर्समेंट की। दोस्तों, अगर आपने किसी इंजीनियर या आर्किटेक्ट से अपना प्रॉपर डिज़ाइन बनवाया हुआ है तब तो आप उस डिज़ाइन के हिसाब से चलिएगा। अगर आपने नहीं बनवाया है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। हम आपको बताएंगे कैसे आप थंब रूल को फॉलो कर कर रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए अपने plinthbeam का साइज ले सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसा ही जानकारी आपको हमारे इस चैनल पर मिलती रहेगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को भी आप दोस्तों ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं plinthbeam के साइज की और उसमें जो रेनफोर्समेंट हमको देना है उसकी। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मैंने एक मंजिल से लेके चार मंजिल तक के plinthbeam के साइज को दिखाया हुआ है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एक मंजिल ग्राउंड फ्लोर ही अगर आप बनाने जा रहे हैं तो वहां पर आपको plinthbeam का साइज क्या रखना चाहिए। मैं यहाँ पर आपको कलर से हाईलाइट करूंगा। दोस्तों, अगर आप सिर्फ ग्राउंड फ्लोर ही Ground plus ground plus zero मतलब एक मंजिल अगर आप बनाने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो plinthbeam का साइज है आप 9 इंचेस बाई 9 इंचेस का plinthbeam रख सकते हैं, जिसमें आपके नंबर ऑफ बार जो है वो चार नंबर ऑफ बार आएंगे और जो डाया है 12 एम के चार सरिये आपको इसमें देने पड़ेंगे, दो टॉप में और दो बॉटम में। और जो स्ट्रिप है वो आपका रिंग 8 एम एम डाया का होगा। उनका जो स्पेसिंग है सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग वो आपको सिक्स इंच रखना होगा। सेकंड आता है अगर आप ग्राउंड प्लस वन यानी कि टू Storey Building अगर आप बना रहे हैं तो वहां पे plinthbeam का साइज क्या रखना है। दोस्तों आप अगर आप ground plus one two storey building अगर आप बनाने जा रहे हैं तो वहां पे plinthbeam का जो साइज है वो 9 इंच बाई 12 इंच का, नौ बाई एक फीट का या फिर नौ बाई बारह इंच का plinthbeam का साइज रखिएगा, जिसमें आपके नंबर ऑफ बार जो है टोटल वो पांच नंबर ऑफ बार आएंगे, दो टॉप में आएंगे बारह एम के और तीन बॉटम में आएंगे बारह एम के। नेक्स्ट हमारा ग्राउंड प्लस टू यानी कि अगर आप थ्री Storey Building अगर आप बनाने जा रहे हैं तो वहां पे plinthbeam का साइज तो सही वही रहेगा नौ बाई एक का, मतलब नौ बाई बारह इंचेस का, पर वहां पे जो सरिये का डायमीटर है, जो नम, बा, बार का जो डाया है वो चेंज हो जाएगा। जो टॉप के दो बार हैं वो तो आप बारह एम का रख सकते हैं, बॉटम के तीन बार आपको सोलह एम के रखने पड़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है कि अगर आप ग्राउंड प्लस थ्री अगर आप बनाने जा रहे हैं, ठीक है, चार मंजिल अगर घर आप अगर आप बनाने जा रहे हैं तो वहां पे plinthbeam का साइज आपको क्या रखना चाहिए। दोस्तों ग्राउंड प्लस थ्री के लिए फोर Storey Building के लिए आपको plinthbeam का साइज 9 इंच बाई एक फीट तीन इंच का, मतलब नौ बाई पंद्रह इंच का आपको plinthbeam रखना है, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ बार जो है वो सात नंबर ऑफ बार आएंगे, जिसमें टॉप में दो सोलह एम के, बॉटम में तीन सोलह एम के और मिड में आप देख सकते हैं दो नंबर ऑफ बार बारह एम के भी आएंगे आपको आपके। तो एक और इसका अल्टरनेट है। इसके अलावा ground plus three four storey building के लिए एक और साइज में आपको बीम का बता रहा हूं, जिसमें आपको नंबर ऑफ बार जो है वो आपको छह हो जाएंगे नंबर ऑफ बार, टॉप में दो बार सोलह एम के, बॉटम में दो बार सोलह एम के और मिड में दो बार बारह एम के। ये साइज भी आप ग्राउंड प्लस थ्री के लिए रख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को आप जरूर लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।